मित्रों नमस्कार, मेरा नाम है rajendra Pratap Singh और आप देख रहे हैं YouTube channel viewpointwithrajendra। आज हम प्रस्तुत करने जा रहे हैं chhattisgarh राज्य की घसिया जनजाति की घढ़वा धातु शिल्प कला के बारे में। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो फिर आइए जानते हैं घढ़वा शिल्प कला। हड़प्पाकालीन धातु शिल्प कला को Bastar के आदिवासी आज भी जीवित रखे हैं। यही नहीं, आदिवासी शिल्पकारों ने इस अति प्राचीन कला को अपने कौशल से वैश्विक स्तर पर भी पहुंचा दिया है। कुछ वर्ष पहले तक Bastar के हाट बाजार में बिकने वाला यह शिल्प अब भारत के राष्ट्रपति व प्रधानमंत्री आवास से लेकर मुंबई के ताज होटल की शोभा बढ़ा रहा है। यूरोप, अमेरिका और ऑस्ट्रेलिया में भी बस्तरिया घड़वा शिल्प के प्रशंसक हैं जो इसकी मांग निरंतर करते रहते हैं। पुरातत्वविद अर्नेस्ट मैके को वर्ष 1926 में मोहनजोदड़ो की खुदाई में कांसे की बनी हुई नर्तकी की मूर्ति मिली थी। इंडियन काउंसिल आफ हिस्टारिकल रिसर्च ने अपने शोध पत्र में दावा किया कि मोहनजोदड़ो में मिली नर्तकी की मूर्ति वास्तव में देवी पार्वती की है। इसे करीब 2500 ईसा पूर्व लास्ट वैक्स तकनीक से बनाया गया था। Bastar के घड़वा शिल्पकार भी सैकड़ों वर्ष से इस तकनीक का प्रयोग कर मोम और मिट्टी के सांचे में धातु को ढालकर कलाकृतियां तैयार करते हैं। कोंडा गांव के भेल वाबदर को घढ़वा शिल्प कला का गढ़ कहा जाता है। यहाँ करीब 85 परिवार हैं, जिनमें से 600 आदिवासी इस कला से जुड़े हुए हैं। यह इनकी आय का अहम स्रोत भी है। खेती किसानी के अतिरिक्त वे 20 से 25 हजार रुपए तक की मासिक आय इससे कर लेते हैं। राष्ट्रपति पुरस्कार से सम्मानित rajendra बघेल और स्वर्गीय डॉक्टर जयदेव बघेल भेप वाबदर गांव से हैं। डॉक्टर जयदेव बघेल के बाद उनके पुत्र भूपेंद्र इस शिल्प कला को आगे बढ़ा रहे हैं। वह बताते हैं कि धातु शिल्प को दिल्ली, मुंबई, कोलकाता के साथ ही दक्षिण अफ्रीका के केपटाउन, फ्रांस के लियोन, स्विट्जरलैंड के ब्यूल शहर में प्रदर्शित कर चुके हैं। इन सभी जगह से उनके पास शिल्प की मांग आती है। शिल्पकार rajendra बघेल बताते हैं कि पहले खेत की मिट्टी और चावल के भूसे को मिलाकर कलाकृति का आकार दिया जाता है।
इसे सैंड पेपर से घिसने के बाद मोम के धागे से बाइंडिंग की जाती है। फिर मोम पर डिज़ाइन बनाकर मिट्टी और कोयले के मिश्रण की दो परतें चढ़ाई जाती हैं, जिसमें सुराख रखा जाता है। इसे 1000 डिग्री सेल्सियस पर गर्म किया जाता है। सुराख से बेल मेटल यानी कि तांबा और टीन की मिश्रित धातु को पिघलाकर डाली जाती है, जो मूर्ति का आकार लेती है। इन मूर्तियों में कछुआ, घोड़ा, हाथी, आभूषण, आदिवासी जनजीवन सहित कई मूर्तियां ऐसे तैयार की जाती हैं। घड़वा शिल्प की तकनीक वही है जो मोहनजोदड़ो व हड़प्पा से मिली मूर्तियों में प्रयुक्त की गई है। उड़ीसा, बंगाल और झारखंड में भी यह कला जीवित है। ऐसा माना जाता है कि राजाओं, रजवाड़ों के साथ इससे जुड़े कई कलाकार पूरे देश के कई हिस्सों में फैल गए। इस प्रकार यह कला भारत की सांस्कृतिक विरासत के साथ उद्यमिता और क्षेत्रीय कौशल का भी परिचायक बनी हुई है। अब आइए जानते हैं ढोकरा और घड़वा धातु शिल्प कला में अंतर क्या है। इंटरनेट और पुस्तकों में बंगाल, उड़ीसा एवं chhattisgarh के आदिवासी लोक धातु शिल्प को ढोकरा धातु शिल्प कहकर संबोधित किया गया है। बंगाल के आदिवासी लोक धातु शिल्प को ढोकरा धातु शिल्प इसलिए कहा गया क्योंकि वहाँ धातु ढलाई का कार्य ढोकरा कमान आदिवासी समुदाय के लोग करते हैं, लेकिन बस्तर के धातु शिल्पी स्वयं को ढोकरा समुदाय का अंग नहीं मानते हैं और वे अपने शिल्प को भी ढोकरा नाम से संबोधित नहीं करते हैं। बस्तर के धातु शिल्पी स्वयं को मूलतः घसिया जाति से संबंधित मानते हैं और अब अपने को घड़वा कहते हैं। इस आधार पर बस्तर के धातु शिल्प को घढ़वा धातु शिल्प के नाम से जाना जाता है। मूर्ति ढलाई की पद्धति ढोकरा और घड़वा दोनों की सेम है, दोनों में कोई अंतर नहीं है, सिर्फ आदिवासियों की जाति का अंतर है। लेकिन अक्सर chhattisgarh के शिल्प को भी ढोकरा धातु शिल्प कह दिया जाता है। तो बस इतनी सी थी जानकारी। आपको कैसी लगी अपने विचार कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। तो फिर मित्रों मिलते हैं अगले वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। नमस्कार।